तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मैंने इसको फाइव स्टार क्वेश्चन बना दिया है। क्या है इसमें? पीपीए स्वैग वाला क्वेश्चन। देखिए मैं आपको बता दूं, हमारे हर एक टॉपिक में मैं आपको ऐसे दो या तीन स्वैग वाले क्वेश्चंस देने वाला हूं, पीपीए का स्वैग। दैट मींस ये क्वेश्चन कर लो, आपका पेट भर जाएगा, पूरा टॉपिक रिवाइज हो सकता है। तो जैसा मैंने आपको कल कहा था डे वन के सेशन में कि इन्वेस्टमेंट अकाउंट में दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, investment in shares, investment in debentures. तो मैं आपको गारंटी देता हूं ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स मतलब फिफ्टी परसेंट टॉपिक आपके हाथ में आ गया। तो इसलिए मैंने कहा ये पीपीए स्वैग वाला क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं कि ये इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया है। अ, यहाँ पे हमारा जेम्स नाम का एक क्लाइंट है जिस जो कहता है कि सर मेरे पास पहले eight thousand opening number of shares थे एट सिक्सटीन ईच, फिर मैंने परचेस किए fifteen thousand shares at fourteen each, फिर से मैंने परचेस किए seventeen thousand share at eighteen each. लेकिन कल के और आज के सॉल्यूशन में फर्क ये है कि कल ब्रोकरेज वगैरह कुछ नहीं था, आज ब्रोकरेज और स्टैम्प ड्यूटी है। ब्रोकरेज जाता है डीलर को, जिससे हम ये ट्रांजैक्शंस करते हैं, शेयर डीलर को, और स्टैम्प ड्यूटी जाती है हमारे गवर्नमेंट को, जो हम परचेस करते वक्त देते हैं। तो ये आज का नया पॉइंट है। तो चलिए इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं, ये है कुछ नया। ओके, तो और क्या हुआ, फिर उसने कहा कि सर मैंने उसके बाद मुझे कुछ बोनस शेयर्स भी मिले। अच्छी बात है, वो तो कल भी देखा था। कुछ राइट्स भी अवेलेबल हुए, one right share for seven held at thirteen each, that is also okay. उसमें से सर मैंने सिक्सटी परसेंट ले लिया और बाकी मेरा फ्रेंड है रॉकी, उसको मैंने दे दिए at the commission of two. ठीक है, और ये कुछ नया है आज, उसने कुछ शेयर्स बेचे भी हैं और उस बेचते वक्त भी कुछ ब्रोकरेज उसको चार्ज हुआ है। ठीक है, ये नया है और मार्केट वैल्यू भी दिया हुआ है। तो चलिए इसी के साथ हम इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप भी मेरे साथ सॉल्व करने वाले हो, इसलिए सब लोग एक ट्वेंटी लाइंस के लिए इन्वेस्टमेंट अकाउंट बना लीजिए। चलिए गो फॉर इट, फिर हम सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो हमने इन्वेस्टमेंट अकाउंट प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दिया है। पहले ओपनिंग बैलेंस था हमारे पास eight thousand shares at the rate of sixteen, one lakh twenty eight thousand. उसके बाद हमने न्यू शेयर्स लिए, तो आपने लिखा debit what comes in investment account debit to bank account fifteen thousand share. लेकिन इस बार हमें एक वर्किंग नोट करनी है। कैसे करनी है? Calculation of net purchasing cost, particulars lot one lot two. पहले मैं लॉट वन की बात कर रहा हूं। Number of shares purchased fifteen thousand at the rate of fourteen, तो ग्रॉस परचेस वैल्यू भले टू लाख टेन थाउजेंड है, उसमें टू परसेंट ब्रोकरेज कॉस्ट ऐड होगा, that is two lakh ten thousand का टू परसेंट फोर्टी टू हंड्रेड। और स्टैम्प ड्यूटी मुझे गवर्नमेंट को देनी है, ब्रोकरेज मुझे डीलर को देना है या एजेंट को देना है, शेयर ब्रोकर को इन शॉर्ट, और स्टैम्प ड्यूटी गवर्नमेंट को जाएगी। ये हो गई मेरी नेट परचेसिंग कॉस्ट। ये नेट परचेसिंग कॉस्ट मैं लिखने वाला हूं डेबिट साइड में। सो इन शॉर्ट इस बार हमने कुछ नया सीखा, how to add the brokerage and stamp duty to the cost of investment.
तो हमने ये लिख दिया हमारा परचेसिंग कॉस्ट। उसके बाद क्या हुआ, उसने कहा सर मैंने एक बार फिर से परचेस किया है 17,000 शेयर्स। तो आइए सब लोग आइए मेरे साथ इन्वेस्टमेंट अकाउंट के डेबिट साइड में और लिख दीजिए to bank account shares investment purchased 17,000, लेकिन उसकी कॉस्ट अभी हमें निकालनी बाकी है। वर्किंग नोट नंबर लिख दीजिए 1। To bank account share investment purchased 17,000, working note 1। तो आइए जरा देखते हैं क्या होगा। उसने कहा देखिए सर आपने 17,000 शेयर्स खरीदे हैं, अच्छी बात है, और उसकी प्राइस आप कह रहे हो कि है 18, तो उसकी ग्रॉस परचेसिंग कॉस्ट हो गई थ्री लाख सिक्स थाउजेंड। एक बार चेक कर लेते हैं, 17,000 एट 18। लेकिन सर उस पर फिर से 2% स्टैम्प ड्यूटी सॉरी ब्रोकरेज है, तो थ्री लाख सिक्स थाउजेंड का 2% 6120 और उसमें ऐड हो गया 150, तो ये आ गया आपका परचेसिंग कॉस्ट 3,12,270। और ये परचेसिंग कॉस्ट आप लिखोगे यहाँ पर, इंक्लूडिंग ब्रोकरेज एंड स्टैम्प ड्यूटी। तो इस तरीके से हमने नेट परचेसिंग कॉस्ट कैलकुलेट किया सेकंड लॉट का भी। तो पहला लॉट सेकंड लॉट दोनों एक ही वर्किंग। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद उसने कहा सर मुझे बोनस शेयर्स मिले 3 फॉर 4 हेल्ड। मैंने कहा यार अच्छा लकी आदमी है तू, बहुत शेयर्स मिल रहे तेरे को, तो कितने शेयर्स है ये टोटल, ये है 40,000। सो 3 फॉर 4 हेल्ड। आइए डेबिट साइड में bonus shares received 111.20 to bonus shares received, 3 bonus shares for 4 shares held. 40,000 held है into 3 by 4, so 30,000 shares free of cost मिले, that is bonus shares, free shares. चलिए अपने फेवरेट एडजस्टमेंट की तरफ जाते हैं। अब आ गए राइट शेयर्स। अब राइट शेयर पे आपको ये ब्रोकरेज वगैरह नहीं होता है, याद रखिए, क्योंकि डायरेक्टली कंपनी से आते हैं। तो राइट शेयर्स उन्होंने कहा अगर आपके पास 7 शेयर्स है तो आप एक शेयर खरीद सकते हो एट द रेट ऑफ 13, 60% आपने ले लिए। तो चलिए आइए डेबिट साइड में to bank account right shares purchased, कितने लिए शेयर्स आपने, तो आइए जरा, आपके पास 70,000 शेयर्स है, चेक कर लीजिए ये चारों मिला के, 8,000 प्लस 15 23, 23 प्लस 17 40, 40 प्लस 30 70, 70,000 शेयर्स है और आपको राइट्स अवेलेबल है 1 राइट पर 7 शेयर्स हेल्ड, और उसमें से आपने 60% ले लिए। तो कितने लिए जरा बताएंगे, मतलब चैट बॉक्स में आएंगे, how many rights you purchased.
Six thousand, perfect. तो सिक्स थाउजेंड राइट्स you purchased और सिक्स थाउजेंड राइट्स लिख दीजिए, that is six thousand number of shares, और उसकी परचेसिंग प्राइस है थर्टीन ईच, थर्टीन सिक्स द सेवेंटी, तो seventy eight thousand will be your purchasing cost for right share.
Seventy eight thousand.
तो बचे हुए जो राइट्स है फोर्टी परसेंट वो रॉकी को दे दिया और दो रुपए कमीशन ले लिया। तो credit all incomes and gains, आइए क्रेडिट साइड में, और हमने कहा बाय बैंक अकाउंट क्योंकि कमीशन मिल रहा है आपको। Shares, I am so sorry, हमें पहले ये वाली एडजस्टमेंट थोड़ा सा ऊपर लिखिएगा प्लीज, क्योंकि इस बार है ना सेल ऑफ शेयर भी है। By bank account commission received on rights transfer. मैंने कहा देखिए सर सेवेंटी थाउजेंड शेयर्स थे आपके पास, वन बाय सेवन आपको मिल सकते थे और आपने फोर्टी परसेंट ट्रांसफर किए हैं और उस पर आपको कमीशन मिला है at the rate of two each. तो जरा कैलकुलेट करके बताएँगे मुझे कमीशन कितना मिला होगा। चलिए फटाक से बताइए तो मुझे। एकदम परफेक्ट आंसर दिया है सभी ने कि सर एट थाउजेंड कमीशन मिलेगा हमें, that will go in the cost column क्योंकि आपके पैसे वसूल हो रहे हैं। सो इन दिस वे हमने अभी तक ओपनिंग बैलेंस दो बार परचेस, उसमें ब्रोकरेज और स्टैम्प ड्यूटी ऐड करके फिर बोनस शेयर लिखा, फिर राइट शेयर्स जो हमने परचेस किए सिक्सटी परसेंट वो लिखा, और जो फोर्टी परसेंट रॉकी को दे दिया उसका कमीशन का इनकम भी हमने लिख दिया। यहाँ तक अच्छे खासे मार्क्स हमें मिल गए। और हमेशा याद रखिए स्टेप वाइज मार्किंग होती है, तो ये मार्क हमारे पक्के हो। ओके, तो हमने फर्स्ट फरवरी को कुछ शेयर्स बेचे हैं, तो आप लिख सकते हो by bank account credit what goes out, journal entry bank account debit to investment account, share sold है एटीन थाउजेंड। लेकिन सर आपने वर्किंग नोट थ्री क्यों लिख दिया इसको? क्योंकि एक बीच में वर्किंग नोट टू है हमारी एवरेज कॉस्ट वाली। तो आइए सब लोग नीचे अभी, अब हम फटाक से एंड की तरफ जाने वाले हैं। फिर आप बोलोगे अरे मिल गए सारे मार्क्स, यस। आइए वर्किंग नोट टू की तरफ और हेडिंग दे दीजिए एवरेज कॉस्ट पर शेयर। एक मिनट ना, working note number two, average cost per share. आपको मालूम है कैसे करना है इसको? हम सारी की सारी कॉस्ट पहले लेने वाले हैं, उसमें से कुछ वसूल हुआ तो वो लेस कर देंगे। देखिए डेबिट साइड देखिए, आपको भी मालूम है one lakh twenty eight thousand plus two lakh fourteen thousand three hundred plus three lakh twelve thousand two seventy plus zero plus seventy eight thousand, ये सब हमने पेमेंट किया है, माइनस एट थाउजेंड वसूल हो गया, डिवाइडेड बाय जितने नंबर ऑफ शेयर्स आपको मिले हैं वो सारे।
ये हमने कल भी किया था, ये लीजिए, थोड़ा जूम आउट करता हूं। तो ये तो आप भी अभी निकाल लोगे क्योंकि कल आप सब लोग थे, तो आप बोलोगे सर इसमें कोई टेंशन नहीं है, डोंट वरी, ये तो हो जाएगा। एवरेज कॉस्ट पर शेयर देख लीजिए एक बार, अगर आपको कुछ लगता है तो आप बिंदास मुझे पूछ सकते कर रहा हूं। तो फिर हमने क्या किया, एवरेज कॉस्ट पर शेयर निकाल के रखा, लेकिन सर इसका यूज कहाँ पे करेंगे, अभी नहीं करेंगे, तो क्यों पहले ये निकाला, अब आपको पता चलेगा वर्किंग नोट थ्री में। हमने यहाँ पे लिख के रखा है, देखिए by bank account share sold eighteen thousand, working note number three. तो अभी जो शेयर्स हम बेच रहे हैं उसकी थर्ड वर्किंग नोट हमें प्रिपेयर करनी है। आइए सब लोग और लिख दीजिए working note number three, sorry, sale of eighteen thousand shares at rupees nineteen, sale of eighteen thousand shares at rupees nineteen less one percent brokerage. Sir सब इतना लिखने की जरूरत है? जरूरत वैसे नहीं होती है, लेकिन लिखोगे तो आपको बाद में फायदा होगा। अब पहले देख लीजिए मैं क्या कर रहा हूं। देखिए मैंने कहा आप 18,000 शेयर्स बेच रहे हो, उसकी सेलिंग प्राइस है 19 ईच, तो आपको मिलने चाहिए थे आपके हाथ में अमाउंट, वो है three lakh forty two thousand. अब पूरा देख लीजिए पहले। लेकिन ब्रोकर कहता है सर मेरा कमीशन इसमें से कट हो जाएगा, वो भी सही है। तो उन्होंने कहा वन परसेंट ब्रोकरेज जाएगा three thousand four hundred and twenty और आपके हाथ में नेट सेल्स अमाउंट आएगी three lakh thirty eight thousand five hundred and eighty. तो ये हो गई आपकी नेट सेल्स अमाउंट। ध्यान देते रहिए, अभी लिखना नहीं है। तो ये नेट सेल्स अमाउंट मैं यहाँ पे लिखूंगा कि ब्रोकरेज जाने के बाद कितना पैसा मुझे मिला। So it is three lakh thirty eight thousand five eighty. लेकिन आप बोलोगे सर इस पे लॉस या प्रॉफिट भी तो हो सकता है, वो भी देख लेते हैं। मैंने कहा एकदम सही है। तो आपने एटीन थाउजेंड शेयर बेचे हैं और उसकी कॉस्ट है नाइन पॉइंट फाइव, तो सिंपल भाषा में कहे तो nine point five three three eight का शेयर आपने नाइनटीन में बेचा है, नाइनटीन मतलब थोड़ा कमीशन जाके, तो कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट आपको हुआ होगा। इसलिए मैंने कहा चलिए देख लेते हैं एक बार। मैंने कहा देखिए सर आपने एटीन थाउजेंड शेयर्स बेचे हैं और उसकी एवरेज कॉस्ट जो थी वो थी nine point five three three eight, ये हमने ऊपर से ली है। तो फिर आपकी नेट कॉस्ट हो जाती है, इसको मल्टीप्लाई करके ये one lakh seventy one thousand six hundred and nine, मतलब आपने one lakh seventy one thousand six hundred nine के shares three lakh thirty eight thousand को बेचे, मतलब डेफिनेटली आपको प्रॉफिट हुआ है। Difference amount three lakh thirty eight thousand minus one seventy one, one sixty six nine seventy one. और अगर ये आपको प्रॉफिट हुआ है तो नॉमिनल अकाउंट प्रॉफिट हमेशा पी एंड एल अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाता है, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा आपका प्रॉफिट। और वो की कितना है, वो है one lakh sixty six thousand nine seventy one. तो पहले मैं आपको दिखा देता हूं, मतलब रिकॉर्डिंग पूरा हो जाएगा।
फिर मैं आपको ये फिर से रिवाइज करके ही देने वाला हूँ। तो मैंने कहा देखिए 338 को बेचा, सेल्स प्राइस तो हमने क्रेडिट साइड में लिख दी, लेकिन उसकी एवरेज कॉस्ट 171 थी, तो 166 971 आपको प्रॉफिट हुआ है। Profit P and L account के क्रेडिट में, मतलब इन्वेस्टमेंट अकाउंट के डेबिट में जाएगा। Don't worry, मैं डिटेल में फिर से आपको बताने वाला हूँ। तो ये मैं आ गया डेबिट साइड में, और डेबिट साइड में मैंने लिख दिया to P and L account profit on sale. Cost column में लिखना है आपको, क्योंकि सेलिंग प्राइस भी हमने कॉस्ट कॉलम में ही लिखी थी। अब मैं इसको थोड़ा कंप्लीट कर लेता हूँ, दो मिनट है इसलिए, फिर मैं डिटेल में फिर से आपको बताऊंगा। तो एक बार हमने क्या किया अभी तक, एवरेज कॉस्ट निकाल ली 9.53, फिर हमने सेल्स अमाउंट लिख दी, उसको कंपेयर किया कॉस्ट से और मुझे प्रॉफिट मिल गया, वो मैंने पी एंड एल को क्रेडिट में, मतलब इन्वेस्टमेंट के कॉस्ट कॉलम में डेबिट कर दिया। अब लास्ट स्टेप पहले ले लेता हूं। मैंने कहा चलिए सर लास्ट स्टेप पे आ जाइए, क्लोजिंग बैलेंस। तो आपके डेबिट के नंबर ऑफ शेयर्स की पहले अगर मैं टोटल करता हूं तो वो है 76,000। 76 में से आपने 18,000 शेयर्स तो बेच भी दिए, तो आपके पास क्लोजिंग बैलेंस रहता है, चेक करते हैं, वो है 58,000 का, 76 माइनस 18, 58,000। अब इसका वैल्यूएशन करना है, तो हमारा रूल है कॉस्ट और market value whichever is lower. तो मार्केट वैल्यू आप कह रहे हो 16.5 है, लेकिन कॉस्ट तो 9 पॉइंट समथिंग है, तो it will be valued at cost. तो मैंने यही पे लिख दिया closing balance 58,000, cost per share 9.5338, while market value is 16.5, thus valued at cost being lower than market value. तो 58,000 into 9.5338 किया तो ये मिल गई मुझे हमारी कॉस्ट। और अगर ये इन्वेस्टमेंट अकाउंट टैली हो जाता है तो फिर ये मेरा सॉल्यूशन परफेक्ट है। तो ये देखिए अकाउंट टैली हो गया और मेरा सॉल्यूशन एकदम परफेक्ट है, ये प्रूव हो गया। So in this way we have solved this question of investment account. फटाक से रिवाइज करता हूँ। ओपनिंग बैलेंस, परचेज दो बार, ब्रोकरेज और स्टैम्प ड्यूटी पकड़ के, बोनस शेयर फ्री में मिले, राइट्स में से 60% लिए, 40% का कमीशन कॉस्ट कॉलम में, फिर बेच दिए, लेकिन बेचने से पहले हमने एवरेज कॉस्ट निकाल लिया क्योंकि हमें बेचने के बाद उसका प्रॉफिट लॉस भी निकालना है। तो प्रॉफिट था P and L credit, investment debit. फिर क्लोजिंग बैलेंस, मार्केट वैल्यू और कॉस्ट which ever is lower, तो 9.5338 से मल्टीप्लाई किया और हमारा ये अकाउंट परफेक्टली टैली हुआ। ये टोटल 12 टू 16 मार्क्स तक इसको सॉल्यूशन कहा जा सकता है। तो this is a perfect solution.